हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम,
नमस्ते।
और सत श्री अकाल।
मेरा नाम अशारब है
मेरा इरज
और मेरा अमार
और हम सिबलिंग्स हैं। तो गाइस एक वीडियो आई है, पहले ये देख लेते हैं।
हेलो वीक रूट्स, तो मेरा नाम प्रशांत जाट है और मैं इंडिया दिल्ली से हूँ। तो मैं आपसे चाहता हूँ कि आप JaatHistory in Hindi पर रिएक्शन करें। उसका लिंक मैं आपको इंस्टाग्राम पे सेंड कर देता हूँ। Ram Ram.
Thank you Prashant video भेजने के लिए यार। और आप बोल रहे हैं कि JaatHistory in Hindi पे रिएक्ट करो, तो रिएक्ट करेंगे JaatHistory in Hindi बगैर टाइम वेस्ट किए।
लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको ही मिले।
सब्सक्राइब कीजिए हिंदी बोलेगी चैनल को और दबा दीजिए इस घंटे को मज़ेदार और ज्ञानवर्धक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, जाट कौम के बारे में तो आप सभी जानते होंगे, जिनके अपने खुद के मापदंड हैं, खुद के निर्धारित रूल रेगुलेशन हैं और सभी जाट एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं। जाट भारत और पाकिस्तान में ज़्यादा संख्या में पाए जाते हैं। जाट मुख्यतः खेती करना पसंद करते हैं और आर्मी की नौकरी जाटों को बहुत पसंद है। अगर हम आपको जाटों के इतिहास के बारे में बताएं तो जाटों का इतिहास बहुत पुराना है। मुगल सल्तनत के आखिरी पड़ाव में जो जातियां उभरी थी उनमें जाटों का नाम बहुत मशहूर है। औरंगजेब के अत्याचारों और दुष्कर्मों ने जाटों को एक बड़ी सैन्य शक्ति का रूप दे दिया था। उस समय सभी जाटों ने इकट्ठे होकर एक बड़ी सेना बना ली थी। मुगल सल्तनत के आखिरी पड़ाव से लेकर अंग्रेजों के शासनकाल तक ब्रजमंडल में जाटों का एक अलग ही प्रभाव रहा। जाटों ने ब्रज के सामाजिक और राजनीतिक जीवन को बहुत प्रभावित किया। वर्तमान समय में उत्तर प्रदेश के मथुरा नगर सहित वो भूभाग जो श्री कृष्ण के जन्म और उनकी विविध लीलाओं से संबंधित है उसे ब्रज कहते हैं। तब ब्रज में वह समय जाट काल के नाम से जाना जाता था। इस काल का इतिहास में एक अलग ही महत्व था। ब्रज की उस समय की राजनीति में जाट शक्तिशाली बनकर उभरे थे। जाट नेताओं ने उस समय ब्रज में अनेक जगहों पर जैसे भरतपुर, सिनसिनी, डीग और मुसान जैसे कई राज्यों को स्थापित किया था। इन राजाओं में से भरतपुर के राजा बहुत प्रसिद्ध थे। इन राजाओं ने उस समय ब्रज का गौरव बढ़ाया था। ब्रज के इतिहास में श्री कृष्ण जी के बाद जिन हिंदू राजाओं ने राज किया उनमें भरतपुर और डीग के राजा विशेष थे। इन जाट राजाओं ने लगभग 100 सालों तक ब्रजमंडल के एक बड़े भाग पर राज किया था। इन जाट शासकों में से महाराजा सूरजमल सिंह, जिन्होंने दिल्ली को मुगलों से आज़ाद करवाया था, उनका शासनकाल सन 1755 से सन 1763 तक रहा और उनके पुत्र जवाहर सिंह, जिनका शासनकाल सन 1763 से सन 1768 तक रहा, ये दोनों बाप बेटा ब्रज के इतिहास में बहुत प्रसिद्ध जाट शासक थे।
इन Jaat राजाओं ने ब्रज में हिंदू शासन को लागू किया था और इन्होंने अपनी पहली राजधानी डी को बनाया था और फिर उसे बदलकर भरतपुर को एक नई राजधानी बना दिया गया था। Jaat राजा बहुत संपन्न थे और प्रभावशाली थे। वे अपने राज में लोगों से कर और लगान वसूलते थे और अपने खुद के सिक्के चलाते थे। Jaat राजाओं के सिक्के अंग्रेजों के शासनकाल में भी बहुत प्रचलित थे। सभी विद्वान एकमत हैं कि Jaat आर्यवंशी हैं। Jaat अपने साथ कुछ खुद के नियम और संस्थाएं लेकर आए थे, जिनमें से सबसे महत्वपूर्ण संस्था है पंचायत, जिसमें गांव के 5 विशेष व्यक्ति मिलकर फैसला लेते थे और ये पंचायत के रूल आज भी लागू हैं। Jaat शुरू से ही एक दूसरे से मिलकर रहने वाली जाति है और इनको हमेशा भाईचारे में रहना पसंद है। जाटों ने अपने परिवार की रक्षा के लिए और देश की रक्षा के लिए कई लड़ाइयाँ लड़ी हैं। अब आप राजीव दीक्षित जी से सुन लीजिए कि अंग्रेजों के जाटों के बारे में क्या विचार थे।
और Jaat जाति समूहों के बारे में अंग्रेज खुद मानते हैं बहुत पराक्रमी, बहुत वीर। जाटों के बारे में अंग्रेजों की संसद में जब बहस होती थी तो अंग्रेज कहा करते थे, एक Jaat 10 अंग्रेजों के बराबर है।
तो दोस्तों, ये था जाटों का असली इतिहास। Jaat क्षत्रिय थे, वो वीर थे, वीर हैं और वीर रहेंगे। जाटों ने हमेशा देश की रक्षा की है, खेती करके लोगों का पेट भरने का काम भी किया है और शहीद भगत सिंह जैसे Jaat ने तो पूरे देश के लिए अपनी कुर्बानी भी दी है। उम्मीद करता हूं कि हर भाई इस वीडियो को शेयर करेगा और लाइक करेगा ताकि सभी Jaat भाइयों को अपना गौरवशाली इतिहास पता चले। धन्यवाद।
तो स्कूल से जान छुड़वाई हिस्ट्री से, तो यूट्यूब पे भी हिस्ट्री <laughs>
<laughs> सुननी पड़ रही है।
हाँ।
खैर अच्छा टॉपिक था।
जाटों की पिछले दौर से ही काफी अच्छी वो है, शान है यार।
हाँ
एक Jaat 10 अंग्रेजों के बराबर है।
हाँ, और सही मतलब अमीर तरीन है पाकिस्तान के भी Jaat और इंडिया के भी।
हाँ, काफी आला था ये। पुराने जमाने में सिक्के चलाते थे अपने ये अपने नाम के, तो ये भी काफी आला चीज है।
हम्म हम्म
जट और Jaat में शायद मेरे को लगता है फर्क है, क्योंकि जट जो है पंजाबी कास्ट है ना।
फर्क है, पंजाबी है हाँ, और Jaat जो है वो Haryanvi.
हम्म।
हाँ, हो सकता है।
हैं।
हाँ, तो आपके ही कहने पे मैंने मोहम्मद आलमगीर के चैनल को देखा था, तो लोग इतने खुश हो रहे थे इंडिया वाले, मतलब पाकिस्तान में जो Haryanvi हैं उनको देख के, उनका बोल चाल देख के, उनका रहन सहन देख के बहुत खुश हो रहे थे।
हम्म
मैंने सारे कमेंट्स पढ़े एक एक वीडियो खोल के।
वाह।
भाई जो भी मतलब इंडिया से पार्टीशन के टाइम जो आए थे Haryanvi, उन्होंने अपने संस्कृति को बरकरार रखा है, मतलब मुस्लिम्स हैं
हम्म
हम्म।
लेकिन उसी रिवाज पे चल रहे हैं, मतलब कि वही शादियों में वही वो रांगड़ी बजाते हैं, वो जैसे मटकी से वही करते हैं।
हम्म। हाँ हाँ।
जो पार्टीशन के टाइम जो मुस्लिम आए थे
हम्म।
हम्म।
उनकी भी शादियों में इंडिया का रिवाज चल रहा है। खास तौर पे सिंधियों में चावल फेंकते हैं उठा के पीछे, तो
हाँ,
हाँ, वो अभी भी चल रहा है।
वो जो है इंडिया वाले करते थे।
कुछ कुछ रिवाज चल रहा है पाकिस्तान में भी
हाँ।
हाँ।
यार।
तो वो जो रिवाज है वो पूर्वजों से मिले हैं, जो पाकिस्तानियों को मिले हैं, तो वो काफ़ी आला है।
हाँ।
हम जब किसी मतलब गांव वाली शादी में जाते हैं और वहाँ पे नए नए इस तरह के रिवाज देखते हैं तो हम काफ़ी अमेज भी होते हैं और काफ़ी अच्छा भी लगता है ये देख के, नई
हाँ।
काफी मजा आता है देखने में यार।
नई चीज़ें देख के। हम्म।
लेकिन वो बोलते हैं कि भाई ये इंडिया में ऐसा करते थे हम, तो अभी तक यही चल रहा है।
हम्म।
मैंने कमेंट पढ़े हैं काफी सारे यार, जो मतलब इंडिया से ही हैं लोग और काफी हेट कर रहे हैं कमेंट में आके कि आप लोग मुस्लिम तो हमारे हिंदुओं पे जुल्म कर रहे हो। मैं बता दूं, यहाँ पे एक कमिश्नर है, वो भी हिंदू ही है, कमिश्नर ऑफ पुलिस है पाकिस्तान का, हिंदू है वो।
हाँ। हाँ। हाँ।
और दो तीन और भी लोग हैं यार यहाँ पे,
फौज में हिंदू हैं, डॉक्टर बड़े बड़े जो कार्डियो हैं वो
फौज में भी हिंदू है। सबसे बड़ा जो पाकिस्तान का कार्डियो हॉस्पिटल है, वहाँ पे एक डॉक्टर है, वो भी हिंदू है।
हिंदू है।
हाँ।
तो आप लोग कैसे बोल सकते हो कि हम जुल्म कर रहे हैं हिंदुओं के साथ?
हम्म
गलत।
और दूसरी बात ये गाइस कि ये जो है पाकिस्तान इंडिया, ये डेमोक्रेटिक कंट्री है, सही है।
हम्म
तो पाकिस्तान की मैं बात करूंगा तो पाकिस्तान में किसी को कोई हक नहीं है कि किसी को मतलब हार्म करे, किसी को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करे।
हम्म
तो यहाँ पे पूरी पूरी आज़ादी है हिंदुओं को, क्रिश्चियंस को, जो मुस्लिम से अलग रिलीजन है उन सबको, उनको पूरी आज़ादी है कि वो अपने तरीके से रहें।
हम्म हम्म।
कोई कुछ नहीं कहता उनको यहाँ पे।
ये न्यूज़ वाले गलत न्यूज़ दिखाते हैं, मतलब अपने ही लोगों को हायर करके और उनको पैसे दे के न्यूज़ बनवाते हैं।
हम्म।
ये बिक गई है गवर्नमेंट।
बिक गई है गवर्नमेंट, ये ऐसा कुछ भी नहीं है भाई पाकिस्तान में। तो आप लोग पाकिस्तान की तरफ से बिल्कुल बेफिक्र हो जाएं। यहाँ पे हिंदू कम्युनिटी और सिख कम्युनिटी बहुत मज़े से ठाट से रह रहे हैं, अमीर तरीन है भाई।
हाँ
हम्म।
मुस्लिम जो है ना उनसे भी अमीर तरीन है,
हाँ।
हाँ।
पढ़े लिखे हैं। तो हमने ये चैनल इसीलिए स्टार्ट किया था कि हम आपको बता सकें, क्योंकि हमने बहुत न्यूज़ देखी है इंडिया वालों की, पाकिस्तानियों की, तो बहुत गलत दिखाते हैं, झूठ दिखाते हैं।
झूठ दिखाते हैं।
हम्म।
क्योंकि हमारे क्लास फेलो हैं हिंदू, मैं उनके साथ बैठती हूँ, वही खाना पीना साथ सब कुछ वही, और मैं उनसे पूछती हूँ उनके मज़हब के बारे में, वो हमसे पूछते हैं, और कोई
हम्म।
हम्म।
ये नहीं होता कि भाई कि नहीं ये हिंदू है या ये मुसलमान है, कोई लड़ाई वगैरह कुछ नहीं होता।
हाँ।
नहीं, कुछ भी नहीं होता।
और अगर आपको ये जानना है कि पाकिस्तान में दंगे वगैरह और ये हिंदुओं के खिलाफ वर्दी, ऐसा कुछ नहीं है। हम तीनों बैठे हैं, हम पाकिस्तानी है ना, तो हम सच ही बताएंगे आपको, ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म हम्म।
और दूसरी बात यह है कि अगर आप और जानना चाहते हो पाकिस्तान को, तो हम जैसे ही मतलब हमारे 5-6 लाख हो जाएंगे सब्सक्राइबर्स, हम व्लॉगिंग स्टार्ट करेंगे, जो कि व्लॉगिंग स्टार्ट करेंगे, उसमें यही बताएंगे मतलब जो हिंदू हैं, जो सिख हैं, जहाँ जहाँ पाकिस्तान में रह रहे हैं उनके पास जाएंगे और आपको दिखाएंगे कि किस
हाँ, व्लॉग सोच रहे हैं हम यार।
हाँ।
तरीके से रह रहे हैं, क्या खाना पीना है और कैसा रहन सहन है उनका,
और कितने आलीशान तरीके से रह रहे हैं वहाँ पे वो।
हाँ।
सबसे मिलवाएंगे आपको।
हाँ।
तो इसी वजह से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हेट प्लीज़ हेट ना फैलाएं नीचे कमेंट में, क्योंकि
हम्म।
हम्म।
हमें बहुत दुख होता है, हम बहुत आप लोगों से प्यार करते हैं।
हाँ बहुत।
और जिन जिन ने सब्सक्राइब किया चैनल को, पता है हम जो कर रहे हैं ना आप लोगों के लिए, वो बहुत कम है। आप लोग सब्सक्राइब का बटन दबाते हो ना, जैसे प्रेस करते हो, वो बहुत ज़्यादा है हमारे लिए।
हाँ,
तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो make sure hit the like button.
Channel को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।
और कमेंट करना मत भूलिएगा।
तो हम मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में।
तब तक के लिए पीस।
तब तक के लिए पीस।